नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जीके जीएस से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन प्रीवियस कई एग्जाम में पूछे भी गए हैं और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे, यानी कि सभी क्वेश्चन का हम पोस्टमार्टम करते चलेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, संविधान सभा ने राष्ट्रगान जन गण मन को कब अपनाया था? तो दोस्तों संविधान सभा ने हमारे राष्ट्रगान जन गण मन को अपनाया था 24 जनवरी 1950 को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो हमारा राष्ट्रगान है वो क्या है? जन गण मन, ठीक है। और इसको किसके द्वारा लिखा गया था? तो गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा इसको लिखा गया था, ठीक है, या फिर इसको रचा गया था। और पहली बार राष्ट्रगान कब गाया गया? तो पहली बार राष्ट्रगान जो है ये गाया गया था 27 दिसंबर, ठीक है। कब गाया गया था? तो ये 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था, ठीक है। कांग्रेस का कोलकाता अधिवेशन हुआ था 27 दिसंबर 1911 को, तब ये गाया गया था। और जनगण मन को संविधान सभा के द्वारा 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था, ठीक है। और दोस्तों इसी तारीख को जो हमारा राष्ट्रगीत है, ठीक है, जो हमारा राष्ट्रगीत है वंदे मातरम, ठीक है, तो वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में कब अपनाया गया था? तो 24 जनवरी 1950 को ही अपनाया गया था, ठीक है। और राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है? तो राष्ट्रगान को गाने में बावन सेकंड लगते हैं, ठीक है। सारी बातें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नंबर सेकंड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? दोस्तों गलत कथन का हमें चयन करना है, तो हम एक एक करके सभी फैक्टों को देख लेते हैं। तो नंबर ए पे लिखा है संचालन समिति, इसके सामने लिखा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये फैक्ट बिल्कुल सही लिखा है क्योंकि संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नंबर बी पे लिखा है प्रारूप समिति, इसके सामने लिखा है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, बिल्कुल सही लिखा है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर साहब बी आर अंबेडकर थे। नंबर सी पे लिखा है संघ समिति, इसके सामने लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये भी बिल्कुल सही लिखा है क्योंकि संघ समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। नंबर डी पे लिखा है संघ संविधान समिति, इसके सामने लिखा है जे बी कृपलानी, ये फैक्ट बिल्कुल गलत लिखा है क्योंकि जो संघ संविधान समिति है इसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी नहीं थे। कौन थे? तो संघ संविधान समिति के अध्यक्ष भी कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू संघ शक्ति समिति और संघ संविधान समिति दोनों के अध्यक्ष थे। तो इस क्वेश्चन का नंबर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदन की बैठक के लिए गणपूर्ति के लिए कितने सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य है? तो दोस्तों सदन की बैठक के लिए यानी कि गणपूर्ति के लिए एक बटे दस सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य है।
बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको गणपूर्ति समझना होगा। सदन की बैठक के लिए न्यूनतम सदस्यों की उपस्थिति की जो अनिवार्यता होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम गणपूर्ति कहते हैं। ठीक है, ये सदन की कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग होता है। इसका अर्थ ये है कि लोकसभा या फिर राज्यसभा की बैठक केवल तभी हो सकती है जब कम से कम सदन की कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस सदस्य उपस्थित हों। कितने? एक बटे दस सदस्य उपस्थित हों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, नंबर चार क्वेश्चन है, भारतीय संविधान द्वारा उपलब्ध किए गए मूल अधिकारों का उद्देश्य क्या है? दोस्तों भारतीय संविधान के द्वारा जो मूल अधिकार उपलब्ध कराए गए हैं उसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो नागरिकों के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास जो है ये मूल अधिकारों का प्रमुख उद्देश्य है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के द्वारा भारतीय नागरिकों तथा व्यक्तियों के लिए मूल अधिकार प्रदान किए गए हैं ताकि उनका सर्वांगीण विकास हो सके। ठीक है दोस्तों, मूल अधिकार इनका उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? तो उनका उल्लेख जो है भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक मूल अधिकारों का उल्लेख किया गया है। और मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो मूल अधिकार अमेरिका देश के संविधान से लिए गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय पंचांग किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय पंचांग जो है ये किस नाम से जाना जाता है? ये शक संवत नाम से जाना जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। शक संवत भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है और इसको राजा कनिष्क के द्वारा, ठीक है, ये हमेशा पूछा जाता है किसके द्वारा, तो इसको राजा कनिष्क के द्वारा अठहत्तर ईस्वी में शुरू किया गया था। ठीक है, और अठहत्तरवीं ईस्वी में इसको शुरू किया गया था। लेकिन भारतीय संविधान ने, याद रखना एक और फैक्ट, इसको भारतीय संविधान ने 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में अपनाया था। कब? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में अपनाया था शक संवत को। याद रखना ये तीन चार बातें आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन बनती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करते थे? दोस्तों बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करते थे? पुर्तगाल करते थे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो पुर्तगाल थे, ठीक है, जो पुर्तगाल थे ये बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली नदी का उपयोग करते थे। और दोस्तों भारत आने वाली वाणिज्यिक कंपनियों में पुर्तगाल प्रथम थे। ठीक है, जो वाणिज्यिक कंपनियां भारत आई थीं उनमें पुर्तगाल प्रथम थे। ठीक है, और प्रथम यूरोपीय यात्री यदि आपसे पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे, प्रथम यूरोपीय यात्री कौन था? तो वास्को डी गामा था। कौन था? वास्को डी गामा था।
और ये जो है गुजराती पद प्रदर्शक, एक पथ प्रदर्शक था गुजरात का, उसका नाम क्या था? उसका नाम था अब्दुल मनीक, ठीक है। अब्दुल मनीक जो है उसका नाम था, ठीक है। तो ये जो वास्को डी गामा भारत आया था तो अब्दुल मनीक की सहायता से ये भारत आया था, ठीक है। और ये कब आया था भारत? तो चंद चौदह सौ अंठानवे में ये कालीकट के समुद्री तट तक भारत में आया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों नंबर सात क्वेश्चन है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? क्या पूछा गया है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पटना में अपनी फैक्ट्री कब स्थापित की थी? तो पटना में 1932 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी। देखो दोस्तों मैं आपको सारी बातें बता दूं तो दोस्तों भारत में यूरोपीय कंपनियों का जो आगमन है ये जहांगीर के शासनकाल में शुरू हुआ था, ठीक है। और हॉलैंड जो कि वर्तमान में नीदरलैंड कहलाता है, इसके निवासी डच कहलाते थे। और पुर्तगालियों के बाद डचों ने भारत में अपने कदम रखे और डच जो हैं ये समुद्री व्यापार में निपुण थे। और दोस्तों 1602 ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। ध्यान रखना 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी और डच सरकार द्वारा उसे भारत सहित ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में व्यापार करने की अनुमति दे दी गई, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सोलह सौ पाँच ईस्वी में डचों ने आंध्र प्रदेश के मछलीपत्तनम में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी, ठीक है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि डचों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी, तो आप कहेंगे आंध्र प्रदेश के मछलीपत्तनम में। कब की थी? तो 1605 में की थी। बाद में उन्होंने भारत के अन्य भागों में अपने व्यापार केंद्रों को स्थापित किए, ठीक है। इसी क्रम में जो क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसी क्रम में डचों ने अपनी कंपनी 1632 में पटना में भी स्थापित की थी, ठीक है। तो पटना का पूछा गया था कि पटना में कब फैक्ट्री स्थापित की थी डचों ने, तो आप कहेंगे 1632 में की थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नंबर आठ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? दोस्तों राजा राम मोहन राय को एक मुगल सम्राट थे, इन्होंने अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था। उनका नाम क्या था? अकबर द्वितीय उनका नाम था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों सारे फैक्ट मैं आपको बता दूं तो मुगल सम्राट अकबर द्वितीय, ठीक है, इनको अकबर शाह के नाम से जाना जाता था। तो इन्होंने 1630 में राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में, ठीक है, ये भी पूछा जाता है किसके दरबार में, तो ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में लंदन भेजा था। राजा राम मोहन राय 1803 से 1814 तक ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन काम करते रहे, ठीक है। फिर इंग्लैंड में राजा राम मोहन राय ब्रिटिश सरकार के समक्ष मुगल बादशाह को दी जाने वाली पेंशन की अपर्याप्त राशि के संदर्भ में अपना पक्ष प्रस्तुत करने के लिए गए थे। क्यों गए थे? उस समय जो मुगल बादशाह थे, ठीक है, उनको जो पेंशन दी जाती थी तो अपर्याप्त राशि के संदर्भ में, ठीक है, ऐसा कहने के लिए कि जो आपके द्वारा पेंशन दी जाती है वो अपर्याप्त है, और यही पक्ष रखने के लिए राजा राम मोहन राय जो हैं ये ब्रिटिश सरकार के समक्ष गए हुए थे, ठीक है। फिर 27 सितंबर 1833 में ब्रिस्टल इंग्लैंड में राजा राम मोहन राय की मृत्यु हो गई, ठीक है। और दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा राम मोहन राय को जो राजा की उपाधि है ये किसके द्वारा दी गई थी? तो ये अकबर द्वितीय के द्वारा ही दी गई थी, ठीक है। राजा की उपाधि राजा राम मोहन राय को अकबर द्वितीय के द्वारा ही दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है किस मुगल बादशाह ने आलमगीर द्वितीय की उपाधि धारण की? यहाँ पर भी कंफ्यूजन बनते हैं दोस्तों, आलमगीर द्वितीय मैंने कहा है दोस्तों, आलमगीर द्वितीय की जो उपाधि है, ठीक है, ये किसने धारण की थी? तो ये अजीजुद्दीन ने धारण की थी। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जहांदार शाह के द्वितीय पुत्र द्वितीय पुत्र था अजीजुद्दीन, इसने जो है बादशाह बनने पर आलमगीर द्वितीय की उपाधि धारण की थी। इसका शासनकाल यानी कि अजीजुद्दीन का शासनकाल सत्रह सौ चौवन ईस्वी से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी तक चला था, ठीक है। और दोस्तों ये तो हमने बात करी है आलमगीर द्वितीय की उपाधि। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आलमगीर की उपाधि किसने धारण की थी? तो आप कहेंगे औरंगजेब ने धारण की थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, संविधान के किस भाग एवं अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? दोस्तों यदि आपसे भाग पूछा जाए तो आप कहेंगे भारतीय संविधान के भाग 20 में, ठीक है। अनुच्छेद पूछा जाए तो तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद में संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई? तो आप कहेंगे दक्षिण अफ्रीका देश से संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख जो है ये लिया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों नंबर ग्यारह क्वेश्चन, संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? दोस्तों संविधान में संशोधन तीन प्रकार से किया जा सकता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे पहले आपको याद रखना है संविधान में संशोधन करने का अधिकार किसको है? तो संसद को है, ठीक है। संविधान में संशोधन तीन प्रकार से किया जा सकता है, एक सामान्य बहुमत के द्वारा, दूसरा विशेष बहुमत के द्वारा और तीसरा कठोर बहुमत के द्वारा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? तो दोस्तों राज्यसभा में जो सभाएं होती हैं उसकी अध्यक्षता कौन करता है? उपराष्ट्रपति करता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों राज्यसभा मैं आपको बता दूं कि संसद का स्थायी सदन होता है, इसको कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है।
इसमें कितने सदस्य होते हैं? 250, ठीक है। इन 250 में से जो 12 सदस्य हैं ये राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, यानी कि नामित किए जाते हैं, ठीक है। बाकी के जो 238 सदस्य होते हैं इन सदस्यों का चुनाव होता है, ठीक है। और राज्यसभा के सभी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? छः वर्षों का होता है, ठीक है। और इसमें से एक तिहाई सदस्य, ठीक है, एक तिहाई सदस्य जो हैं हर दो साल बाद क्या हो जाते हैं? सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए कभी इस सदन को यानी कि राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता और इसीलिए इसको स्थायी सदन या फिर उच्च सदन कहा जाता है। और दोस्तों जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, ठीक है। और दोस्तों सभापति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो पाँच वर्षों का होता है। इसके अलावा राज्यसभा के उपसभापति और जितने भी सदस्य हैं, ठीक है, सभी का कार्यकाल छः वर्षों का होता है, ठीक है। और दोस्तों जो इसके पदेन सभापति होते हैं, ठीक है, उपराष्ट्रपति, इनका क्या होता है? तो इनका अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, ठीक है, इनका चुनाव होता है और अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा इनका चुनाव किया जाता है। और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में दोनों सदनों के सदस्य हिस्सा लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, नंबर तेरह हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है? दोस्तों वर्ण व्यवस्था का रक्षक किसको कहा जाता है? गौतमी पुत्र सातकर्णी को कहा जाता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। गौतमी पुत्र सातकर्णी ने चतुर्वर्णीय व्यवस्था को पुनर्स्थापित किया था और जातीय सम्मिश्रण को रोका था, इसलिए इनको वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है, पीसो किस देश की मुद्रा है? तो देखिए दोस्तों जो पीसो है, ठीक है, जो पीसो है ये किस देश की मुद्रा है? तो ये मैक्सिको की मुद्रा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों यदि हम बात करें कि दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या है, दोस्तों दक्षिण कोरिया इसकी मुद्रा जो है दक्षिण कोरियाई वॉन, ठीक है, दक्षिण कोरियाई वॉन जो है ये दक्षिण कोरिया की मुद्रा है। दोस्तों यदि हम बात करेंगे कि जापान की मुद्रा का क्या नाम है, दोस्तों जो जापान की मुद्रा है, ठीक है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है एन, ठीक है। और इटली की मुद्रा का क्या नाम है? तो इटली की मुद्रा का नाम है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? दोस्तों केवल एक ही राज्य में कौन सी पर्वत श्रेणी फैली हुई है? अजंता पर्वत श्रेणी है दोस्तों, ये एक ही राज्य में फैली है। अजंता पर्वत श्रेणी एक छोटी पर्वत श्रेणी है जो कि केवल महाराष्ट्र में फैली हुई है, ठीक है, केवल महाराष्ट्र में फैली हुई है। बाकी हम यदि अरावली की बात करेंगे, तो अरावली का जो विस्तार है ये गुजरात से दिल्ली तक है, ठीक है। इसका विस्तार जो है गुजरात से दिल्ली तक है। और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की यदि हम बात करेंगे तो इसका ये जो है ये गुजरात से शुरू होती है और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं महाराष्ट्र तक ये फैली हुई है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। और यदि हम बात करेंगे सह सह्याद्री की तो इसका विस्तार महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल में है। जो अजंता पर्वत श्रेणी है इसका विस्तार केवल एक ही राज्य में है। किस राज्य में? महाराष्ट्र राज्य में इसका विस्तार है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के लिए सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा भारत और पाकिस्तान के लिए एक सीमा आयोग की घोषणा की गई थी, ठीक है। इस सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इस सीमा आयोग के अध्यक्ष का नाम था सिरिल रेडक्लिफ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों इन्हीं के नाम पर भारत पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा का नाम रखा गया है। भारत पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम क्या है? उसका नाम है रेड क्लिफ, ठीक है। और ये किसके नाम पर रखा गया? तो ये सिरिल रेडक्लिफ के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय करों में राज्य की हिस्सेदारी का निर्णायक अधिकार किसके पास होता है? दोस्तों केंद्रीय करों में राज्य की हिस्सेदारी कि राज्य का कितना हिस्सा होगा इसका निर्णायक अधिकार किसके पास में होता है? तो वित्त आयोग के पास में होता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों यदि हम बात करें कि वित्त आयोग, ठीक है, तो वित्त आयोग की स्थापना कब हुई थी? 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? केसी नियोगी, ठीक है। केसी नियोगी जो हैं ये वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाला आधार वर्ष क्या है? दोस्तों भारत की राष्ट्रीय आय को मापने के लिए जो आधार वर्ष प्रयोग किया जाता है वो कौन सा है? वो है 2011 से 2012, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों इससे जनवरी 1915 में केंद्रीय सांख्यिकी संस्थान की अनुशंसा पर अपनाया गया था। राष्ट्रीय आय को मापने का आधार वर्ष है 2011-2012, ठीक है। और इसको केंद्रीय सांख्यिकी संस्थान के द्वारा कब अपनाया गया था? तो जनवरी 2015 में अपनाया गया था, ठीक है। आधार आधार वर्ष क्या क्या है और इसको कब अपनाया गया था, दोनों बातें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता किस अनुच्छेद से संबंधित है?
तो देखो दोस्तों, एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद उनतालीस, ठीक है, और दोस्तों सॉरी अनुच्छेद उनतालीस ए, ठीक है, और अनुच्छेद उनतालीस ए में कहा गया है कि राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि राज्य के सभी नागरिकों को समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता प्राप्त हो रही है कि नहीं हो रही। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, इंटरनेट कनेक्शन की गति किस में मापी जाती है? दोस्तों जो इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड होती है ये जीबीपीएस में मापी जाती है, ठीक है, जीबीपीएस में मापी जाती है। दोस्तों वैसे तो इंटरनेट कनेक्शन की जो स्पीड है वो केबीपीएस में भी मापी जाती है, ठीक है, केबीपीएस में भी मापी जाती है, एमबीपीएस में भी मापी जाती है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जीबीपीएस जो है यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा। हम बोलते हैं ना कि कितने केबीपीएस की स्पीड है या फिर कितने एमबीपीएस की स्पीड है, ठीक है, तो हम केबीपीएस, एमबीपीएस और जीबीपीएस इन सभी में इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड को मेजरमेंट करते हैं, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर केवल जीबीपीएस दिया गया था, तो जीबीपीएस सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों कंप्यूटर माउस का आविष्कार जो है ये डगलस एंगलबर्ट के द्वारा किया गया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, इसका आविष्कार कब किया गया था? 1960 में किया गया था, ठीक है। और इसका आविष्कार सॉरी माउस का आविष्कार 1960 में किया था डगलस एंगलबर्ट ने, लेकिन इन्होंने 1970 में अपने नाम पर माउस को पेटेंट करवाया था। माउस क्या है? तो माउस एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं? दोस्तों जो नगर निगम के प्रमुख होते हैं, ठीक है, उनको क्या कहा जाता है? उनको मेयर कहा जाता है, ठीक है, उनको मेयर कहा जाता है या फिर उनको महापौर भी कहा जाता है, मेयर या फिर महापौर कहा जाता है नगर निगम के जो प्रमुख होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने घोषणा की थी कि 30 जून 1948 तक, कब तक? 30 जून 1948 तक ब्रिटिश द्वारा भारत को स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि क्लीमेंट इटली ने, पूरी डिटेल में आपको बता देता हूं किसने, क्लीमेंट इटली ने। तो दोस्तों 20 फरवरी 1947 को, कब? 20 फरवरी 1947 को ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट इटली द्वारा यह घोषणा की गई थी कि ब्रिटिश सरकार द्वारा 30 जून 1948 तक भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के अधिकार को मान्यता प्रदान कर दी जाएगी, ठीक है। घोषणा की थी 20 फरवरी 1947 को और कहा था कि 30 जून 1948 को जो भारत है उसको पूर्ण स्वतंत्रता का जो अधिकार है उसकी मान्यता दे दी जाएगी। लेकिन इसके पहले ही, इसके पहले कब? तो 15 अगस्त 1947 को ही, कब? 15 अगस्त 1947 को ही ब्रिटिश सरकार ने पूरी सत्ता जो है ये ट्रांसफर कर दी थी भारत को, ठीक है। घोषणा कब की थी? 20 फरवरी 1947 को, और कहा था कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस तक हम पूरी सत्ता भारत को दे देंगे, लेकिन उसके पहले, ठीक है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही ब्रिटिश सरकार ने सारी सत्ता जो है ये इंडिया को ट्रांसफ़र कर दी थी। घोषणा किसने की थी? तो ब्रिटेन के तत्कालीन प्रधानमंत्री क्लीमेंट इटली ने ये घोषणा की थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों नंबर 24 क्वेश्चन है, 1948 में गठित अंतरिम सरकार में किसको गृह विभाग का कार्यभार सौंपा गया था? दोस्तों मैं आपको बता दूं सबसे पहले दो तीन बातें कि 2 सितंबर 1946 को, याद रखना डेट 2 सितंबर 1946 को, ठीक है, अंतरिम सरकार का क्या हुआ था? गठन हुआ था, ठीक है। इसके बाद 15 अगस्त 1947 तक ये अस्तित्व में रही थी। जो अंतरिम सरकार है इसका गठन कब किया गया था? 2 सितंबर 1946 को किया गया था। ये जो अंतरिम सरकार है ये कब तक अस्तित्व में रही थी? तो ये अस्तित्व में रही थी 15 अगस्त 1947 तक, ठीक है। और इसमें जो गृह विभाग है इस कार्यभार किसको सौंपा गया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को सौंपा गया था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अंतरिम सरकार के बारे में ये दो बातें आपने याद रख ली, ठीक है। इसके अलावा गृह विभाग किसको सौंपा गया था? तो ये सौंपा गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है। तीन बातें हो गई। और दोस्तों जो राजेंद्र प्रसाद हैं इनको खाद्य एवं कृषि विभाग सौंपा गया था, ठीक है। और आसफ अली इनको रेल विभाग सौंपा गया था। और जो जोगेंद्र नाथ थे इनको जो है विधि विभाग सौंपा गया था, ठीक है। तो ये पांच छह बातें इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है, सभी बातें आपके क्वेश्चन में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों 2011 की जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना है? दोस्तों 2011 में जो जनगणना हुई थी ये स्वतंत्र भारत की कौन सी नंबर की जनगणना है? तो दोस्तों ये स्वतंत्र भारत की सातवें नंबर की जनगणना थी, ठीक है। 2011 में जो जनगणना हुई थी ये भारत की 15वीं जनगणना है, लेकिन स्वतंत्र भारत की ये सातवीं जनगणना है। दोस्तों भारत में प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के शासनकाल में की गई थी और 1872 में की गई थी। और भारत की प्रथम नियमित जनगणना लॉर्ड रिपन के शासन में काल में की गई थी और 1881 में की गई थी। सारी बातें दोस्तों एक एक क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। ये जो चार पांच बातें मैंने यहाँ पर बताई हैं ये सब क्वेश्चन है। प्रथम जनगणना कब की गई थी? तो आप कहेंगे 1872 में की गई थी। किसके शासनकाल में? लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। दो क्वेश्चन, ठीक है। प्रथम नियमित जनगणना किसके शासनकाल में की गई थी? लॉर्ड रिपन के शासनकाल में और 1881 में की गई थी। चार क्वेश्चन हो गए, ठीक है। और 2011 में जो जनगणना हुई थी ये भारत की कौन सी जनगणना थी? पंद्रहवीं जनगणना थी। स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी? सातवीं जनगणना थी। तो इस प्रकार से ये छः सात क्वेश्चन जो हैं यहाँ से आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा।
अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं अपने प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि चोरी चोरक नामा चौरी चौरा नामक जो स्थान है ये भारत के किस राज्य में स्थित है, ठीक है। चार ऑप्शन में से आपको बताना है। और जो चौरी चौरा कांड हुआ था, ठीक है, उसके बारे में कि ये चौरी चौरा का जो कांड हुआ था, जो हिंसक घटना हुई थी, ये किस तारीख और किस सन को हुई थी, विथ तारीख की आपको लिखना है, ठीक है। इसका रीज़न क्या था और इस घटना में क्या हुआ था, जितनी बातें आपको पता हो आप सारी बातें लिखें। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों आपके जो पॉजिटिव कमेंट होते हैं वो हमें अंदर से एनर्जी भरते हैं और हम इसी प्रकार से जो इम्पोर्टेंट कंटेंट है वो आपके लिए बनाते रहते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपके लाइक हमें मोटिवेट करते हैं और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और जो स्टूडेंट हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को जरूर देख लें। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, दुआ सलाम, थैंक यू वेरी मच।